जय हिंद दोस्तों। एक बंदा जो CRPF, BSF या आईटीबीपी या जो भी पैरामिलिट्री में भर्ती होता है तो हर बंदे का एक मतलब सपना होता है कि बहुत लोग बोलते हैं कि मुझे NSG में जाना है और NSG COMMANDO बनना है। तो इसका क्या है कि NSG COMMANDO बनना है तो आप चाहे कोई भी डिपार्टमेंट ज्वाइन करें, आपको डिपार्टमेंट जैसे कि मैं सीआरपी की बता रहा हूँ, इसमें डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद आप जैसे कि ज्वाइन करके आप ट्रेनिंग कंप्लीट करके जो है आप अपने यूनिट में वापस आ जाएंगे। अपनी कंपनी में वापस आने के बाद इसमें जो है कम से कम चार से पाँच साल सर्विस करने के बाद, चार से पाँच साल सर्विस करने के बाद तीस आपकी जो एज है वो तीस साल होनी चाहिए। NSG में जाने के लिए आपकी उम्र जो है, सिपाही की उम्र तीस साल होनी चाहिए। तीस साल की अगर आपकी उम्र, तीस साल आपके, तीस साल तक आपकी उम्र है तो उसके बाद जो है को NSG के लिए डिमांड आता है, NSG के लिए डिमांड आता है, NSG का, NSG का रिफ्रेशर कोर्स के लिए। NSG का जो कोर्स होता है वो आपका बारह वीक का, उसमें आपको जाके NSG का कोर्स करना पड़ेगा, यानी कि मानेसर में जो है वहाँ आपको जाना पड़ेगा कोर्स के लिए। तो उसके लिए क्या है कि रोल कॉल में सुनाया जाएगा कि कोई NSG में जाना चाहता है तो जा सकता है। तो उसके लिए आपकी मेडिकल कैटेगरी सेप वन होनी चाहिए। हर साल जो मेडिकल होती है सालाना मेडिकल, उसमें सेप वन होना चाहिए, प्लस तीस साल तक आपकी उम्र होनी चाहिए। ठीक है, तीस साल तक आपकी उम्र होने के बाद आप जाएंगे वहाँ पे जाके ट्रेनिंग करेंगे, उसके बाद आपका वहाँ साइकोलॉजी टेस्ट होगा। इन सारी चीज़ों में आप जो है अगर वहाँ से पास हो जाते हैं, सारी फिजिकल और जो है आपका साइकोलॉजी टेस्ट में अगर आप पास हो जाते हैं, उसके बाद आप जो है जिस बटालियन से गए हैं उस बटालियन में आप वापस आएंगे और पीछे से आपका फिर जो है मैसेज आ जाएगा कि आपका NSG में जाने के लिए पीछे से मैसेज आएगा। फिर आप जो है इस बटालियन को छोड़ के उस NSG, NSG में जो है जाके आप वहाँ ज्वाइन कर लेंगे और वहाँ पे आप NSG की ड्यूटी दे पाएंगे और अपने सपने को पूरी कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए जो है आपका मेडिकल कैटेगरी प्लस आपका फिजिकल जो है ए वन का होना चाहिए, प्लस आपका जो है जो जैसे कि वहाँ उसमें साइकोलॉजी टेस्ट भी होता है, आपकी मेंटली फिजिकली हर चीज़ से आप फिट हैं तभी जो है आपका NSG की कड़ी से कड़ी ट्रेनिंग करके और आप NSG की ड्यूटी करके अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। जय हिंद।